इस मूवी का नाम है the Meg two the Trench 2023। इस मूवी में ट्रेंच का मतलब समंदर में 25,000 फीट गहराई में नीचे की जगह, जहाँ की दुनिया आम समंदरों की निस्बत बिल्कुल अलग है। और ये मूवी ज्यादातर ट्रेंच की है। तो फिल्म की शुरुआत बहुत ही पुराने वक्त, तकरीबन पैंसठ मिलियन साल पहले के टाइम से होती है, जहाँ पर बहुत सारे मॉन्स्टर्स शिकार कर रहे थे। इतनी ही देर में यहाँ पर एक डायनासोर आ जाता है, जिसे डायनासोर्स में सबसे खतरनाक माना जाता है। वो यहाँ आकर उन मॉन्स्टर्स पर हमला करने लगा, पर वो जल्दी से भागकर पानी में चले गए। तब डायनासोर भी उनके पीछे समंदर में जाने लगा। एक मॉन्स्टर को वो पकड़कर खाने ही वाला था कि तभी पानी से बहुत ही बड़े shark, जिसे Megalodon कहा जाता है, वो यहाँ आकर डायनासोर पर हमला कर देती है और एक ही बार में उसे दबोच कर खाने लगती है। फिर खींचकर अपने साथ पानी में ले गई, वो भी बड़ी आसानी से। ऐसा लग रहा था जैसे डायनासोर ना हुआ, कोई छोटा मोटा जानवर हुआ। जिससे यहाँ Megalodon की पावर को दिखाया गया है कि वो कितनी खतरनाक और ताकतवर है, जिसे इस मूवी में Meg का नाम दिया है। इसके बाद कहानी प्रेजेंट टाइम इन्हीं मौजूदा वक्त में आती है, जहाँ पर हमारी कहानी का हीरो जॉनस अपनी एक्सरसाइज यानी वर्जिश करके आगे बढ़ रहा था। वो फिर तैयार होकर जैसे गेट पर टांग मारता है, गेट टूटकर नीचे गिर गया। यहाँ हमने देखा कि जोनस इस वक्त एक कंटेनर में है, जो कंटेनर एक बहुत बड़े शिप में था, जो इस वक्त समंदर में आगे बढ़ रही थी। वो फिर आगे बढ़ के देखता है कि कुछ लोग खतरनाक केमिकल के कैंस को पानी में फेंक रहे हैं। तो इस चीज के खिलाफ सबूत इकट्ठा करने के लिए वो इनकी तस्वीरें बनाने लगता है, पर वो लोग देख लेती हैं कि जोनस हमारे खिलाफ सबूत इकट्ठा करने के लिए तस्वीरें बना रहा है, इसलिए वो लोग उसके पीछे पड़ जाते हैं। जोनस यहाँ से भागता है। एक उसे जैसे पकड़ने आगे आया, जोनस उछलकर टांग मारकर उसे दूर गिरा देता है। फिर उसका रास्ता रोकने एक साथ बहुत सारे लोग आ जाते हैं, लेकिन वो उनसे भी बड़ी बहादुरी से लड़ता है। एक एक करके उनसे भिड़ जाता है। एक ही मुंह पर जोर से मुक्का मारता है, एक को धक्का मार के दूर गिराता है। बाकियों का रास्ता रोकने के लिए कैंस गिरा देता है। फिर सीढ़ियों पर जैसे चढ़ने लगा, एक और उसके सामने आ गया। तब जोनस उसे पकड़कर जल्दी से नीचे फेंक देता है। फिर आगे बढ़ने लगा तो एक और को उठाकर काफी ऊंचाई से नीचे गिरा देता है। पर क्योंकि वो लोग ज्यादा थे इसलिए जोनस उनके हाथ लग ही जाता है, क्योंकि जब वो भाग रहा था तो आगे रास्ता खत्म हो गया था। एक साइड पर समंदर था तो नीचे इनके कुछ लोग खड़े थे, इसलिए वो रुककर उन लोगों से बात करता है जो उसके पीछे पड़े हुए थे। वो कहता है कि समंदर में केमिकल गिराने के जुर्म में मैं तुम लोगों को गिरफ्तार कर रहा हूँ, सबको, तुम्हें, तुम्हें, तुम्हें और तुम्हें भी। ये देखो मेरे जेब में लाइसेंस भी है, जो दिखाकर वो पानी में कूद जाता है। वो लोग समझते हैं कि जोनस मर जाएगा क्योंकि समंदर की गहराई बहुत ज्यादा थी, तो उसे चढ़ाने के लिए वो कह देते हैं कि तैरो और एंजॉय करो, जिसके बाद तुमने मर ही जाना है। पर यहाँ खुशकिस्मती से हेलीकॉप्टर में बैठकर जोनस के दो साथी आ जाते हैं और वो पानी में जोनस को देख लेते हैं। किसी जगह पर हेलीकॉप्टर को रोककर फौरन उसकी जान बचा ली जाती है। जिसके बाद अब ये तीनों फैसला करते हैं कि समंदर में जो भी गलत काम किए जाएंगे हम उसे रोकेंगे। यहाँ जोनस काफी खुश था क्योंकि उसने यहाँ अपना mission पूरा कर लिया था उन लोगों के खिलाफ सबूत इकट्ठा करके, और अब वो लोग गिरफ्तार कर लिए जाएंगे। फिर रात के वक्त जोनस एक पार्टी में जाता है जहाँ उसकी मुलाकात चाइना की एक रिसर्च कंपनी के डायरेक्टर से होती है, जो जोनस की scientist दोस्त का भाई था। तभी स्टेज पर कंपनी के डायरेक्टर की साथी आती है। वो डायरेक्टर को भी स्टेज पर बुलाती है और ये लोग बताने लगे कि आज हमारी कंपनी को बने दस साल हो गए हैं। इसी खुशी में ये जश्न मनाया जा रहा है। अब डायरेक्टर बताता है कि कुछ वक्त पहले मेरी बहन और डैड की मौत हो गई थी, जिसके बाद मैंने सबसे अलग रास्ता चुना और ये रिसर्च कंपनी बनाई। यहाँ मैंने काफी सारी टेक्नोलॉजीज को इस्तेमाल करके नई नई चीजें बनाई और सीखी है, जो सुनकर सारे लोग बहुत खुश हो जाते हैं। आगे वो बताता है कि हमने समंदर की गहराइयों में जो मिशन करनी है उनके लिए हमारे scientist ने ऐसे सूट्स बनाए हैं जो इंसानों की ताकतों को बीस फीसद से ज्यादा बढ़ा देंगे। हमने उन सूट्स को टेस्ट भी किया जिनका रिजल्ट सौ फीसद रहा। और सबसे बड़ी बात, हमने एक Megalodon shark यानी Meg को भी समंदर से पकड़कर अपने पास रखा हुआ है, जो हमने समंदर के बहुत नीचे तकरीबन बीस हजार फीट की गहराई थर्मोक्लाइन लेयर के भी नीचे से ढूंढी है, जो एक Trench है। थर्मोक्लाइन लेयर समंदर की ऐसी तह है जहाँ पर टेम्परेचर कम ज्यादा होता रहता है, जहाँ कोई आम जानवर नहीं पाया जाता, बस खतरनाक ताकतवर पाए जाते हैं जो वहाँ का माहौल बर्दाश्त कर सके। और उनको रोकने के लिए भी ये लेयर बनाना जरूरी होता है ताकि वो खतरनाक क्रिएचर्स जमीन पर ना आ जाएं। ये सब हमने अपने एक mission के लिए किया जिसकी रिसर्च अभी भी की जा रही है, क्योंकि हमने अपने इस mission को आगे बढ़ाने के लिए अभी और मजीद रिसर्च करनी है। हमारे mission में समंदर की हिफाजत भी शामिल है। उसकी इस बात के साथ डायरेक्टर की साथी उसकी स्पीच को खत्म करती है। फिर अगले दिन ये सब लोग रिसर्च सेंटर में आ जाते हैं जहाँ जोनस डायरेक्टर के साथ mission पर जाने वाला था। हालांकि ये चीज उसे रिस्की भी लग रही थी, उसे खतरा महसूस हो रहा था, लेकिन फिर भी वो मान जाता है। यहाँ पता चला कि जोनस की जो scientist दोस्त थी यानी कंपनी के डायरेक्टर की बहन, उसकी बेटी को जोनस संभालता है जो अब पहले से बड़ी हो गई थी। वो जोनस को कहती है कि मोम की तरह मैं भी scientist बनना चाहती हूँ और आज जो रिसर्च आप Meg पर करने वाले हैं मैं उसमें भी जाना चाहती हूँ। पर जोनस इसके लिए मना कर देता है क्योंकि वो अभी छोटी थी। वो ये बातें कर ही रही थी कि तभी उन्हें बताया जाता है कि कंपनी के डायरेक्टर Meg पर टेस्ट करने के लिए उसके सामने आ गई है और टेस्ट शुरू हो गया है। पर जोनस को ये आइडिया बेकार लगता है क्योंकि वो जानता था कि Meg बहुत ही खतरनाक shark है। पर डायरेक्टर की सोच उल्ट थी, उसका मानना था कि उसे काबू में किया जा सकता है, Meg इतने भी खतरनाक नहीं। वो Meg के बिल्कुल सामने आ जाता है। Meg आगे बढ़ी और उसकी बहुत करीब आ गई जिसे वो कंट्रोल कर रहा था। अब वो बहुत पास आ गई थी तो सब डर जाते हैं कि अब डायरेक्टर नहीं बचेगा, लेकिन वो पास से ही गुजर जाती है। अपना टेस्ट पूरा करने के बाद डायरेक्टर बाहर आया, सबको कहता है कि बेशक मेरे टेस्ट में थोड़ी बहुत चीजें बाकी हैं, लेकिन Meg भी तो एक समुद्री जानवर ही है ना, तो उसे भी कंट्रोल किया जा सकता है जैसे मैंने अभी करके दिखाया। उधर Meg को जब कैद किया हुआ था तो उसे बिल्कुल बीच में एक जगह दिखती है जिस पर वो बार बार वार करने लगी क्योंकि वो जगह लोहे के रॉड्स की बनी थी, तो बआसानी वो तोड़ देती है और वहाँ से निकलकर वापिस समंदर में आ जाती है। जिसके बाद ये लोग अपने mission पर निकलने की तैयारी करने लगे। इनका mission था कि समंदर की बीस हजार फीट गहराई में जाकर वहाँ की दुनिया को चेक करे कि वो कैसी है और वहाँ क्या कुछ मिलने के चांसेस हैं। जोनस और डायरेक्टर अलग अलग सबमरीन में बैठकर आगे बढ़ जाते हैं जो समंदर की गहराइयों में जाने वाली शिप होती है, जिसमें उनके साथ उनका पूरा ग्रुप भी जा रहा था। यहाँ इनकी टीम के तीन वर्कर ऐसे थे जो इन्हें ऊपर से गाइड कर रहे थे कि इन्हें जाना कहाँ है। अब जोनस को पता चलता है कि उसकी scientist दोस्त की बेटी भी छुपकर।
सबमरीन में आ गई है, जो चीज उसे बिल्कुल अच्छी नहीं लगती क्योंकि इस मिशन में बहुत खतरा था, इसीलिए वो उसे एक जगह पर बिठाकर शांत बैठने को कहता है। लेकिन तभी डायरेक्टर वहाँ अपने Meg को देख लेता है, जिससे लोग काफी डर जाते हैं। यहाँ जॉनस और डायरेक्टर को कुछ समझ नहीं आती कि आखिर ये Meg आजाद कैसे हुई। Meg इनके पीछे पड़ी हुई थी तो ये लोग उससे बचने के लिए थर्मोक्लाइन लेयर के नीचे की दुनिया में चले जाते हैं, पर Meg वहाँ भी उनके पीछे पीछे आ जाती है। लेकिन नीचे आने के बाद वो बगैर सबमरीन को नुकसान पहुँचाए आगे बढ़ जाती है। यह सब हैरत में थी, किसी को भी कुछ समझ नहीं आ रही थी कि आखिर वो ऐसा क्यों कर रही है। वो अभी ये सोच रहे थे कि तभी उनकी नजर एक और Meg पर पड़ जाती है जो अपने इलाके की तरफ जा रही थी। तब डायरेक्टर कहता है कि चलो हम भी मैक्स के इलाके में जाएंगे, जो चीज खतरे से भरी हुई थी, क्योंकि आज से पहले वो यहाँ कभी नहीं गई थी। पर डायरेक्टर के सर पर तो भूत सवार था कि वहाँ जाना चाहिए क्योंकि यहाँ खोज करने आए हैं। तब ये लोग ऊपर एक साथ दो मेगलोडॉन्स को देखते हैं, जिन्हें देखकर वो काफी दंग रह गई क्योंकि ऐसा नजारा उन्होंने आज से पहले कभी नहीं देखा था। डायरेक्टर को यहाँ एक स्टेशन नजर आता है जहाँ पर कुछ लोग समंदर की इतनी गहराई में खुदाई कर रहे थे। ये देखकर जोनस और डायरेक्टर काफी हैरान रह गए क्योंकि समंदर की इतनी गहराई में आज तक कोई नहीं आया था और इतने पैसे लगाकर ये लोग यहाँ आए और अब यहाँ खुदाई की जा रही है। ये बात उन सबको हैरान कर देती है। वो अभी सोच रहे थे कि ऊपर से एक सबमरीन से एक गुंडा जोनस और डायरेक्टर को देख लेता है और क्योंकि ये स्टेशन उसके हुक्म पर चल रहा था और खुदाई यही करवा रहा था, तब वो अपने लोगों को कहकर खुदाई बंद करवा देता है ताकि वो लोग वापस चले जाएं, उनके स्टेशन में ना जाएं। लेकिन जोनस और डायरेक्टर क्योंकि इनके स्टेशन की तरफ ही बढ़ रहे थे, इसलिए गुंडा वहाँ धमाका करवा देता है ताकि उन लोगों को इनकी खुदाई की कोई सबूत ना मिले और सच्चाई पता ना चल सके कि ये काम यहाँ क्यों और किसके लिए करवाया जा रहा है। धमाके की वजह से बहुत सारे पत्थर टूटकर हर तरफ फैल गई। तब जोनस और डायरेक्टर की सबमरीन भी इस धमाके की लपेट में आ जाती है और उनसे सबमरीन बेकाबू हो गई क्योंकि पत्थर आकर सबमरीन से टकरा रही थी। तब ये लोग बड़ी मुश्किल से अपने सबमरीन को कंट्रोल करके अपनी जान बचाने की कोशिश करते हैं। ऊपर कंपनी के तीनों वर्कर इस हादसे की वजह से परेशान हो गए थे। वर्कर लड़की बाहर आकर नीचे उनसे राब्ता करती है, कहने लगी कि हमारे सारे शिप्स खराब हो गई हैं तो हमें तुम्हारी मदद के लिए नहीं भेजा जा सकता। अब नीचे से जोनस ऊपर इनसे राब्ता करता है, बताने लगा कि फिक्र न करो, मेरी सबमरीन के सब लोग ठीक है, हम जिंदा बच गए, लेकिन डायरेक्टर के सबमरीन कहाँ है ये हमें नहीं पता, पर मुझे लग रहा है कि हम ये ज्यादा देर तक नहीं छुप सकते क्योंकि खतरा बहुत है। एक तरफ बहुत सारी मैग्स तो दूसरी तरफ उन दुश्मनों का डर जो खुदाई कर रहे हैं और धमाका करके जिन्होंने हमारी जान लेने की कोशिश की। यहाँ कंपनी का मैकेनिक जोनस से बात करता है, कहता है कि अच्छा फिक्र ना करो, हम बहुत जल्द मदद भेजने की कोशिश करते हैं, पर तब तक तुम संभल के रहो। जोनस कहता है कि हम फिलहाल एक स्टेशन पर जा रहे हैं जो एक ट्रेंच को पार करके है, जिसके बाद ये सब लोग डायरेक्टर के बनाए हुए सूट्स को पहनकर सबमरीन से बाहर आ जाते हैं।
जब ये लोग आगे बढ़े तो जोनस को डायरेक्टर मिल जाता है, जो अपनी सबमरीन में अकेला ही ज़िंदा बचा था। उसने भी सूट पहना हुआ था और अब ये लोग नीचे ट्रेंच वाले स्टेशन की तरफ़ बढ़ने लगते हैं। उधर गुंडा अपनी बॉस को कॉल करता है, जो और कोई नहीं बल्कि डायरेक्टर की साथी थी, जो उसके साथ तो काम करती ही थी, पर उससे छुपकर अपना एक खुफिया मिशन भी चला रही थी। यानी इस सब के पीछे उसका हाथ था। वही नीचे खुदाई करवा रही थी। वो गुंडे को कहती है कि अभी अभी मुझे मेरे एक वर्कर से पता चला है कि जोनस ज़िंदा है। कि ये सच है? अगर सच है तो फ़ौरन उसे मार दो। इस पर गुंडा कहते हैं कि हाँ ज़िंदा है, लेकिन अब वो नहीं बचेगा। अब जोनस और डायरेक्टर अपनी टीम के साथ जब स्टेशन की तरफ़ जा रहे थे तो उन पर कुछ मॉन्स्टर्स हमला कर देते हैं। यहाँ ये लोग जैसे उनको देखते हैं, अंधाधुंध उन पर गोलीबारी की जाती है, पर वो मॉन्स्टर झट से आकर इन पर टूट पड़ते हैं और इनकी टीम के बहुत सारे लोगों को मारकर खा जाते हैं। जोनस यहाँ बहुत सारे मॉन्स्टर्स को पकड़कर नीचे गिराता है और फिर अपनी गन से उड़ा देता है। बाकी टीम भी उनका सामना तो करती है, पर बहुत सारे लोगों को ये गवा देती है। इतनी ही देर में यह Meg आ गई, जिसे देखकर सारे मॉन्स्टर्स भाग जाते हैं। यहाँ इन्हें कुछ समझ नहीं आती कि आखिर वो मॉन्स्टर्स क्यों भागे, लेकिन जब उन्होंने पीछे मुड़ के देखा, उनकी हालत खराब हो गई। Meg से बचने के लिए वो जल्दी से भागे, वो भी बड़ी तेज़ी से इनके पीछे आ रही थी, लेकिन खुशकिस्मती से स्टेशन करीब था, जिसके अंदर ये लोग घुस जाते हैं और Meg से इनकी जान बाल बाल बच पाती है। अंदर जब ये लोग आए तो इन्हें कुछ धातें मिलती हैं, जिन्हें चेक करके डायरेक्टर बताता है कि ये धातें बहुत नायाब और कीमती है, जो सिर्फ़ यही समंदर की गहराइयों में ही मिलती है। उनकी कीमत मिलियन डॉलर्स में होती है। यही वजह है कि वो लोग यहाँ खुदाई कर रहे थे। अब तब यहाँ जोनस की बात ऊपर कंपनी की वर्कर से होती है, जो उसे बताती है कि यहाँ पर कुछ लोगों की शिप्स देखी गई है, जो पता नहीं कौन लोग हैं। मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रही, पर तुम जाओ, पता लगवाओ कि वो कौन लोग हैं। अब जब जोनस अपनी टीम के साथ आगे बढ़ा तो एक काफ़ी बड़े कमरे में आ जाता है। उनके अंदर आते ही कोई इस कमरे को लॉक कर देता है और यहाँ ये कैद हो जाते हैं। तभी फ़ौरन स्क्रीन पर ऊपर वाली वर्कर आती है, कहने लगी, जोनस, अगर तुम और तुम्हारी टीम यहाँ आ ही गई हो तो मेरी बात गौर से सुन लो। अब इस पूरे स्टेशन पर मेरा कंट्रोल है और मैंने इस गेट को लॉक किया। अब यहाँ ये सच सामने आया कि ये भी दरअसल डायरेक्टर की साथी के साथ मिली हुई है, जिसने इनके साथ गद्दारी की। वो कहती है कि तुम लोग बेवकूफ़ हो जो यहाँ आए। हम तो ऐसी जगह पर आए हैं और ऐसे काम कर रहे हैं जहाँ पैसा ही पैसा है। यहाँ जोनस उसे समझाता है कि तुम इतना बड़ा धोखा कैसे कर सकती हो? हम सब तुम्हारे दोस्त हैं। भूल गई, पर वो तो लालच में आ गई थी। डायरेक्टर की साथी के साथ मिल चुकी थी तो उसे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। फिर वो अपनी दूसरी वर्कर को कहती है कि अगर इस बच्चे को इन्हें scientist की बेटी को बचाना है तो जोनस के सीने पर गन रखो और इसे उड़ा दो। यहाँ जोनस भी बच्चे के लिए अपनी जान कुर्बान करने को तैयार हो गया। उनकी बात मानकर उसने जोनस के सीने पर गन तो रखी, पर वो उसे मार ना सकी क्योंकि वो उसका दोस्त था। तभी यहाँ डायरेक्टर के साथ ही सामने आकर जोनस और उसकी टीम से बात करती है, अपना असली रूप दिखाती है और सारी सच्चाई बताती है कि हाँ ये मेरा ही प्रोजेक्ट है जो मैं डायरेक्टर से छुप कर कर रही थी। इसमें मैंने डायरेक्टर की बहुत सारी टेक्नोलॉजीज को इस्तेमाल किया, जिनमें मैंने मिलियंस डॉलर्स के हिसाब से पैसा कमाया और आगे भी ऐसे ही तुम्हारी टेक्नोलॉजीज को इस्तेमाल करके तुम्हें लूटूँगी। ये देखकर डायरेक्टर को बहुत गुस्सा आया, वो स्क्रीन को ही तोड़ देता है। ऐसा होने से डायरेक्टर की साथी को भी गुस्सा आ गया और वो अपने उस वर्कर को हुक्म देती है कि सबको मार दो। उसके इस हुक्म पर वर्कर ने जैसे बटन दबाया, उस कमरे में पानी भरना शुरू हो गया, जहाँ वो लोग कैद थे, जिससे सब लोग काफी घबरा गए। डायरेक्टर इन्हें बताता है कि अगर हम इस कमरे से बाहर वाले कमरे में जाकर कंप्यूटर को अपने कंट्रोल में कर लें तो इस कमरे के पानी को रोका जा सकता है। इस पर जोनस कहता है कि मैं करूंगा ये काम, जो कहकर वो एक दरवाजे को खोलकर पानी में चला जाता है। लेकिन यहाँ पानी का प्रेशर इतना तेज था कि उसकी हालत खराब होने लगी। वो बड़ी मुश्किल से अपना सांस रोक पा रहा था, जिस वजह से उसकी नाक और मुंह से खून निकलने लगता है। लेकिन वो फिर भी हिम्मत नहीं हारता और वहाँ से आगे बढ़ जाता है। बहुत जल्द वो स्टेशन के करीब आ गया। जब अंदर घुसा तो वहाँ उसे गुंडा मिला जो उसे तंग करने लगता है कि तुम तो हमेशा इंसानियत का भला करते हो, पर आज क्या हुआ, हार गई ना तुम, अफसोस। खैर इस बात को छोड़ो, मैं तुम्हें एक मजे की बात बताता हूँ। मैं वही हूँ जिसे तुमने चार साल पहले एक कार्गो शिप से पकड़वा दिया था। मैं दो साल जेल में रहा, हमेशा तुझे ही सोचता था, पहचाना कौन हूँ? इस पर जोनस कहता है कि नहीं, क्योंकि बुरे लोगों को मैं याद नहीं रखता, जो कहकर वो खुद को छुड़वाता है और यहाँ इनकी लड़ाई होने लगती है। गुंडा चाकू निकालता है पर जोनस उसकी टांग पर मारता है। फिर गुंडे ने उस पर दोबारा चाकू से वार किया, लेकिन जोनस उसे पकड़कर मुक्कों से काफी मारने लगा। लेकिन फिर गुंडा उसे पकड़कर मारने लगा। जोनस बचता जा रहा था, इसलिए गुंडा उसे नीचे फेंक देता है। लेकिन जोनस दोबारा उठा, गुंडे से भिड़ जाता है, लगातार उसे मुक्के मार मार कर बेहोश कर देता है। फिर वो उस कमरे के लॉक को खोल देता है, जिससे उसकी टीम उस पानी के साथ ही बाहर आ जाती है और इन लोगों की जान बाल बाल बच पाती है। जिसके बाद ये लोग आगे बढ़ गए। इन्हें बाहर एक शिप मिल गई, लेकिन एक मुसीबत थी, बाहर जाना खतरे से खाली नहीं था, क्योंकि वहाँ Meg थी। अगर ये बाहर गई तो वो इन्हें मार देगी। वो इस बारे में बात कर ही रही थी कि तभी उन्हें एक आइडिया आया। वो सारे स्टेशन की लाइट्स ऑन कर देती है। लाइट्स को देखकर Meg जल्दी से वहाँ आकर स्टेशन पर हमला करने लगी और ये लोग शिप में बैठकर जल्दी से यहाँ से निकल गए, जिस वजह से ये लोग बहुत खुश हो जाते हैं। और अब ये थर्मोक्लाइन लेयर से भी ऊपर आ गए थे, पर ये लोग देखते हैं कि उनके और Meg के ऊपर आने की वजह से थर्मोक्लाइन की लेयर वहाँ से गायब हो गई है, जिससे एक बड़े खतरे का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि अब जमीन पर यहाँ से कोई भी खतरनाक जानवर जा सकता था। खैर ये लोग डरे तो हुए थे, पर आगे बढ़ ही जाते हैं अपने बेस की तरफ, जहाँ हमें दिखाया गया कि थर्मोक्लाइन के हटने से वहाँ एक काफी बड़ा ऑक्टोपस निकल कर आ जाता है। नीचे गुंडा भी बच गया था, जो जैसी तैसी ऊपर आकर अपने एक शिप में बैठकर ऊपर आने लगता है। ऊपर जोनस के दोनों साथी देख लेते हैं कि उस ऊपर वाले वर्कर ने जानबूझकर शिप खराब की थी ताकि ये लोग पानी में ना जा सके, उनकी जान बचाने के लिए, जिससे ये लोग समझ जाते हैं कि कोई गड़बड़ है और वो कुछ तो गलत कर रही है। जिसके बाद वही वर्कर अपने गुंडों के साथ दरवाजे पर आकर इन्हें धमकाने लगती है और फौरन बाहर आने को कहती है। तब वो दोनों जल्दी से बाहर आकर उन गुंडों पर हमला कर देते हैं। यहाँ एक वर्कर अकेला ही उनसे भिड़ गया, क्योंकि काफी बहादुर था। मुक्के मारकर उठा उठा कर दो को बड़ी आसानी से मार गिराता है। फिर जैसे तीसरा हमला करने आया, उसे भी वो टांग से मारता है, एक को घूमकर मुंह पर टांग मारता है। वो सारे ढेर हो गई। इसे दोनों वर्कर खुश हो ही रही थी कि तभी इन पर गोलीबारी शुरू हो जाती है। तो वो दोनों जल्दी से पानी में कूदकर अपनी जान बचाते हैं। उधर जोनस और उसके साथियों को पता चल गया था कि हमारे बेस पर गुंडों का कब्जा हो गया है, इसीलिए वो वापस शिप में आ जाते हैं। जोनस बच्ची को अपनी वर्कर के साथ ही छोड़कर डायरेक्टर को लेकर वापस अपनी बेस पर आ जाता है और अब ये गुंडों पर हमला करके उनसे लड़ने लगे। यहाँ डायरेक्टर उनका ध्यान भटकाता है, जबकि जोनस बड़ी आसानी से सभी गुंडों को मार गिराता है। अब यहाँ इन दोनों को अपने वो दो वर्कर भी मिल जाते हैं जो अभी अभी पानी में कूदी थी। सब आपस में मिलकर काफी खुश हो गई थी और कहने लगे कि हमारा असली हीरो जोनस आ ही गया और शुक्र है जिंदा है। गुंडा आकर ऊपर वाली वर्कर से मिला क्योंकि ये दोनों कपल थे। यहाँ गुंडा उसे बताता है कि जोनस और डायरेक्टर अभी जिंदा है जो बेस पर गई है। ये सुनकर वो फौरन अपने गुंडों को हुक्म देती है कि जाओ बेस पर जल्दी और उन दोनों को ढूंढकर खत्म कर दो, जल्दी जाओ ताकि उनके मरने के बाद सब हमारा हो जाए और कभी भी हमारा कोई कुछ बिगाड़ ना सके। उधर बच्ची और लड़की वर्कर जब शिप के ऊपर आई तो देखती है कि तीन मेगलोडॉन्स पानी के ऊपर ही तैर रही हैं, जो देख वो काफी घबरा गई क्योंकि ये किसी मुसीबत से कम नहीं थी। वो मेगलोडॉन्स बेस की तरफ ही आ रही थी। ऊपर वाली वर्कर अपनी बॉस डायरेक्टर की साथी को वीडियो कॉल करती है और यह अपनी पकड़ी हुई मैग दिखाती है, साथ में ये भी बताती है ये जगह बिल्कुल महफूज है। अभी वो ये बता ही रही थी कि तभी कांच तोड़कर मैग बाहर आई और एक ही झटके में वर्कर पर हमला करके उसे निकल जाती है। इस वजह से बेस में पानी आने लगा। तब गुंडा जल्दी से अपनी जान बचाकर उस जगह से बाहर आ जाता है। इस वजह से पूरा ही बेस झटके खाने लगता है। इस दौरान जोनस अपनी टीम को लेकर एक कश्ती में बैठकर समंदर में उतर गया। ये लोग आगे बढ़ रहे थे पर Megalodon की वजह से काफी डरे हुए भी थे क्योंकि वो इनकी कश्ती के चारों तरफ चक्कर काट रही थी। अब कुछ गुंडे भी जोनस को मारने के लिए कश्ती में बैठकर पानी में उतर जाते हैं। वो जोनस की कश्ती के पीछे पड़ गए। उसे मारने के लिए उन्होंने निशाना भी लगा लिया था। इससे पहले कि गोली चलाते Meg एकदम से बाहर आकर उनकी कश्ती पर हमला कर देती है और इतनी बड़ी कश्ती को ऐसे ही निगल कर सबको खा जाती है। ये देखकर जोनस घबरा गया। मौका देकर जल्दी से अपनी कश्ती तेज भगाने लगता है। ऐसा होने के बाद गुंडा डायरेक्टर की साथी को खबर करता है कि जोनस और डायरेक्टर अभी जिंदा है। तब उसका कहना था कि कैसे भी करके उन्हें ढूंढो और मारो। जोनस अब Meg को मारने के लिए अपना हथियार तैयार करने लगा। अब वो अपने रॉड की धार को तेज करके उस पर बॉम्ब लगाता है। यहाँ डायरेक्टर उसे कहता है कि यहाँ पास में एक आइलैंड है जिस पर बहुत सारे लोग होंगे, हमें उन सब लोगों को Meg से बचाना है। जिसके बाद हमें वो आइलैंड दिखाया गया जहाँ पर सच में बहुत सारे लोग बैठे एंजॉय कर रहे थे। एक लड़का अपनी दोस्त के सामने अंगूठी लाकर बैठा था और उसे शादी के लिए पूछ रहा होता है, पर उसकी अंगूठी नीचे गिर गई क्योंकि उनकी कश्ती झटके खा रही थी, जिसे वो जैसे उठाने लगा पीछे मुड़कर देखने पर उसकी दोस्त वहाँ से गायब हो चुकी थी। अभी सारे लोग जिस शिप पर थे वो झटके खाने लगती है। फिर नीचे से ऑक्टोपस पूरे शिप को ही खींच लेता है और बारी बारी लोगों पर हमला भी करने लगा। इतनी ही देर में हेलीकॉप्टर के जरिए डायरेक्टर की साथी भी इस आइलैंड पर आ जाती है जो गुंडे के साथ थी, क्योंकि वो जोनस और डायरेक्टर को मारने आई थी। वो लोग आगे बढ़ ही रहे थे कि तभी इन पर शुरुआत जैसे दिखने वाले मॉन्स्टर्स हमला कर देती हैं जो समंदर के नीचे थर्मोक्लाइन लेयर से ऊपर आ गई थी। वो काफी खतरनाक दिख रहे थे, इसलिए गुंडा अपने साथियों को कहकर इन पर हमला करवा देता है। वो बहुत सारी गोलियां इन पर मरवा कर बहुत सारे मॉन्स्टर्स को तो मार देता है, लेकिन ये मॉन्स्टर्स उनके बहुत सारे साथियों को खींचकर अपने साथ ले जाते हैं, जिस वजह से आइलैंड पर अफरा तफरी मच जाती है। अपनी जान बचाने के लिए लोग इधर उधर भागने लगे।
इतनी ही देर में यहाँ जोनस और डायरेक्टर आ जाते हैं लोगों की मदद करने के लिए और वो बच्ची को भी कहते हैं कि वो भी सबकी मदद करें। लेकिन तभी हम देखते हैं कि वो तीनों मेगलोडॉन्स आइलैंड की तरफ़ ही बढ़ रही है। उन्होंने अपने बड़े बड़े मुँह खोले हुए थे। आते ही वो समंदर में तबाही मचा देती है। बहुत सारे शिप्स को हवा में उठाकर ऐसे ही निकल जाती है, जबकि अपना मुँह खोलकर आगे बढ़ रही थी। जो जो भी रास्ते में आ रहा था, सबको निकलती जा रही थी, जिससे वहाँ का बुरा हाल हो जाता है। ये सारी सूरत हाल देखकर जोनस काफ़ी घबरा गया। डायरेक्टर के साथ ही हेलीकॉप्टर के ज़रिए यहाँ से भागने की कोशिश करती है, लेकिन जब उसने सर घुमा कर देखा तो अंदर मॉन्स्टर था जो उस पर हमला कर देता है और खींचकर अपने साथ ले जाता है, जहाँ उसके बाकी साथी मिलकर उसे खा जाते हैं। जोनस डायरेक्टर और अपने साथी को कहता है कि तुम आइलैंड के हालात को संभालो, जबकि खुद वो मेगलोडॉन्स का सफाया करने पानी में चला जाता है, जहाँ वो कश्ती के ज़रिए आगे बढ़ रहा था और मेगलोडॉन्स उसके पीछे पड़ी हुई थी। डायरेक्टर हेलीकॉप्टर के पास आया, जहाँ वो मॉन्स्टर भी था। ये चालाकी से उसे अपने पास लाता है, फिर मौका पाकर अपना हथियार उसकी आँख में घुसा देता है, जिससे मॉन्स्टर वही मारा जाता है। फिर डायरेक्टर हेलीकॉप्टर की तरफ़ भागने लगा, जिसके अंदर वर्कर बैठकर उसे बस उड़ाने ही वाला था। या डायरेक्टर के पीछे बहुत सारे मॉन्स्टर पड़े होते हैं। तब वर्कर वहाँ धमाका करके सभी मॉन्स्टर्स को मार देता है और डायरेक्टर एंड टाइम पर हेलीकॉप्टर के अंदर आ जाता है और ये लोग आगे बढ़ जाते हैं, हेलीकॉप्टर उड़ा लेते हैं। तभी आइलैंड पर वो बड़ा सा ऑक्टोपस हमला कर देता है और अपने बड़े बड़े पैरों से लोगों पर हमला करके उन्हें मारता जा रहा था। ये देखकर डायरेक्टर को लोगों की फ़िक्र होने लगी। उनकी जान बचाने के लिए वो हेलीकॉप्टर से वापस कूद पड़ता है। पानी में जोनस की कश्ती की तरफ़ मैग तेज़ी से आ रही थी उसे निगलने के लिए। इस बुरे टाइम में उसकी कश्ती बंद हो गई। अब जैसी मैग उसे निगलने वाली थी, कश्ती स्टार्ट हो गई और वो जल्दी से आगे बढ़ जाता है। अब तीनों मैक्स आगे से एक साथ उसे मारने आई, पर वो बड़ी बहादुरी से उड़ उड़ कर अपनी जान बचा रहा था। अब एक Megalodon फिर से उसकी तरफ़ आई। ये काफ़ी करीब थी। इसे देखकर जोनस रॉड निकालता है और मैग के पास आने पर उसके सर में घुसा देता है, क्योंकि उस पर बॉम्ब लगा हुआ था तो मैग के दिमाग में काफ़ी बड़ा धमाका होता है, जिससे एक मैग वही मारी जाती है और वो उस धमाके से फ़ौरन बाहर निकल आया। इससे पहले जोनस दूसरी मैग को मारता, पानी में गुंडा ही उसे मारने के लिए आ जाता है, जिसके पीछे एक मैग भी आ रही थी। अब ये मुसीबत बड़ी थी, इसलिए जोनस पानी से निकलकर बाहर किनारे पर आ जाता है। तब उसके पीछे गुंडा भी आ गया और उसे पकड़ लेता है। वो किनारे पर ही खड़े थे। गुंडा गन निकाल कर जोनस को मारने ही वाला था कि तभी जोनस उसे टांग मार देता है। वो पानी में अभी गिरने ही लगा था कि तभी मैग आकर उसे पकड़ के खा जाती है। डायरेक्टर जब भाग रहा था तो अपनी एक टांग से ऑक्टोपस उसे पकड़ लेता है और उसे पानी की गहराइयों में ले जाता है। ये देखकर डायरेक्टर ऑक्टोपस की टांग में बॉम्ब लगा देता है और उसे रॉड से मारता है। ऑक्टोपस को तकलीफ़ होने पर वो उसे छोड़ देता है। यहाँ काफ़ी बड़ा धमाका हुआ, लेकिन ऑक्टोपस को कुछ नहीं हुआ, वो बच जाता है और दोबारा से डायरेक्टर को मारने लगता है। इससे पहले उसे जान से मारता, यहाँ पर मेग आकर ऑक्टोपस पर हमला कर देती है और ये दोनों आपस में लड़ने लगी। इसमें मेग उसे जान से मार डालती है। इस चीज़ का फ़ायदा उठाकर डायरेक्टर ऊपर आने लगा। तभी जोनस डायरेक्टर को देख लेता है और ये भी कि वह दूसरी मेग आ रही है। तब जोनस उसकी जान बचाने के लिए हेलीकॉप्टर का पंखा लेकर आवाज़ करने लगता है। आवाज़ सुनकर मेग डायरेक्टर को छोड़कर जोनस के पास जाने लगती है। ये देखकर जोनस उसके आगे बढ़ने पर हेलीकॉप्टर का पंखा उसके मुंह में घुसा देता है। पंखा आर पार हुआ, जिससे Meg वही मारी जाती है। अब समंदर में मौजूद सारे लोग जब किनारे पर आने लगे तो तीसरी Meg जो डायरेक्टर की ही थी, वो उन पर हमला करने के लिए आगे बढ़ी। तब सबकी जान बचाने के लिए डायरेक्टर पानी में अपने डिवाइस लेकर जाता है और कुछ लहरें पैदा करके Meg को कंट्रोल करने की कोशिश करता है। खुशकिस्मती से वो इस बार भी उसे कंट्रोल कर ही लेता है। तब Meg उसे और बाकी लोगों को कोई नुकसान ना पहुंचाकर वापस मुड़ जाती है। ये देखकर डायरेक्टर को बहुत खुशी हुई। वो Meg पर हाथ फेरता है। Meg वापस चली जाती है। तभी इनकी मदद करने यहाँ हेलीकॉप्टर आने लगे, जिन्हें देखकर बचे हुए लोग किनारे पर आकर बैठ जाते हैं और बहुत खुश भी थे। यहाँ उनकी एक वर्कर बताती है कि हमारी Meg का बच्चा होने वाला है, वो प्रेग्नेंट है। यह बच्ची कहती है कि अब तो मैं आ गई, लेकिन आइंदा के बाद अब लोगों के साथ किसी मिशन में नहीं आऊंगी। जो सुनकर डायरेक्टर और जोनस हंसने लगते हैं। वो अपनी जान बचने की वजह से बहुत खुश थी और ऐसे हंसी खुशी मजाक करती है। और इसी के साथ इस फिल्म की यहीं पर हैप्पी एंडिंग हो जाती है।